कौन नहीं चाहता है कि एक फ्लॉलेस गोरे चमकदार स्किन की हकदार हो? हर लड़की की, हर महिला की यह ख्वाहिश है। दोस्तों, ये जो फ़ोटोज़ हमने आपके साथ शेयर किया है, यह हाल ही में एक शादी में लिए गए कुछ फ़ोटोज़ है। यहाँ पे हमने कुछ खास मेकअप वेयर नहीं किया है, सिर्फ लिपस्टिक और काजल है और ना कोई फ़िल्टर है और ना ही कोई मेकअप का कमाल है। ये सिर्फ हमारे glowing skin का कमाल है, जो हमने कुछ स्पेशल, जो बहुत सिंपल से home remedies हमने यूज़ किए हैं, जो हमारे मम्मी के बताए हुए home remedies हैं। शादी से कुछ 15-20 दिन से पहले हम इसको फॉलो कर रहे थे, तब जाके इससे चमकदार और glowing फेस हमको मिला है। तो दोस्तों, आज के इस video में हम जानेंगे कौन से वो सीक्रेट्स है जो किचन में आपको अवेलेबल हो जाएगा, आपको मिल जाएगा और आपको भी ऐसा फ्लॉलेस glowing skin मिलेंगे। दोस्तों, किसी भी फेशियल का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्लींजिंग, या फिर आप फर्स्ट स्टेप पे क्लींजिंग करते हैं। और क्लींजर आपको ऐसा चूज करना चाहिए ताकि ये आपकी स्किन को कोई भी नुकसान ना पहुंचाए, ये स्किन फ्रेंडली हो और आपके स्किन को अच्छे से क्लींज आउट कर दे, डर्ट को रिमूव कर दे। क्लींजर बनाने के लिए हमें चाहिए हनी और गुलाब जल, दोनों को ही हम इक्वल अमाउंट में यूज़ करने जा रहे हैं। हनी के गुणों के बारे में आपको पता ही है, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट, इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं और गुलाब जल की भी अपने बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसमें हम स्पेशल इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे हल्दी, आप किसी भी पैकेट हल्दी का ही यूज़ करेंगे। और इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हम इसमें हाफ टुकड़ा टमाटर को ऐसे डिप करके पूरे फेस में सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए फेस को क्लीन करेंगे। टमाटर की भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, इससे आपके स्किन में जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, जितने भी अनइवन स्किन टोन है, आपको ये भी आपको इवन बना देती है और स्किन से डर्ट को, गंदगी को, डार्क स्पॉट्स को रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। पूरे फेस को इस तरह से आप सर्कुलर मोशन में मसाज करते करते आपको क्लीन करना है और तब तक करते रहे जब तक आपको ये सेटिस्फेक्शन ना मिले कि आपका स्किन जो है, आपका फेस जो है क्लीन हो चुका है। क्लीन करने के बाद मैंने अपने फेस को धो लिया है। धोने के बाद मेरा फेस कुछ इस तरह से दिख रहा है, शायद आपको फील नहीं हो रहा है सॉफ्टनेस, लेकिन मुझे फील हो रहा है। अब आपको लेना है स्टीम। स्टीम के लिए आप, अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप किसी भी बर्तन में पानी उबाल के स्टीम ले सकते हैं। यहाँ पे हम खास इंग्रेडिएंट डाल रहे हैं वो और वो है हल्दी। हमको प्लेन वाटर का जो स्टीम है वो नहीं लेना है, क्योंकि आज का जो ये फेशियल है इसमें हमने हल्दी के गुणों से भर दिया है। और हल्दी के गुणों को लेने के लिए हल्दी का जो गुण है हमारे चेहरे के अंदर तक जाए, इसके लिए हमने स्टीम के पानी में, मतलब हम जो स्टीम लेंगे उसमें हमने हल्दी को यूज़ किया है ताकि वो अंदर से जाके हमारे चेहरे को निखारे।
और आपको ओपनली अगर स्टीम लेना है ले सकते हैं, या फिर ऊपर से टॉवल से कवर करके भी आप स्टीम ले सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। अब हमें बनाना है स्क्रबर। इसके लिए हमने यूज़ किया है पिसा हुआ चीनी। चीनी में ग्लाइकोलिक एसिड पाया जाता है जो आपके चेहरे को निखारने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा लेमन जूस, थोड़ा सा हनी और गुलाब जल, और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको हम अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। तो फेस पे अप्लाई करने के लिए हमने हाफ टुकड़ा लेमन को लिया है और लेमन को अंदर डीप करके इस तरह से हम करेंगे स्क्रब। इससे हमारे चेहरे पे जितने भी इम्प्योरिटीज़ है, गंदगी है, जितने भी दाग धब्बे हैं, ये धीरे धीरे रिड्यूस हो जाएगा। इसको आपको हफ्ते में दो बार करना है दोस्तों। इसके यूज़ से आपका चेहरा बहुत ज़्यादा निखर जाएगा। यहाँ पे हमने जो भी चीज़ें यूज़ किए हैं, ये आपको चेहरे को बहुत ज़्यादा ब्राइटन अप करने के लिए, नरिश करने के लिए, सॉफ्टन बनाने के लिए सफिशिएंट है। और हल्दी के तो इतने सारे गुण हैं, आप गिनते गिनते थक जाएंगे। सदियों से महिलाएं, हमारे नानी की नानी से लेके मम्मी, हमारे फूफी, हम, हमारे बच्चे, बच्चों के बच्चे, सभी इसको यूज़ करेंगे ही करेंगे, क्योंकि ये गुणों का भंडार है और ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा निखारेगी दोस्तों। लास्ट स्टेप में हमें जो यूज़ करना है, हमें बनाना है एक फेस पैक, जिसके लिए हमें कॉफ़ी यूज़ करना है, थोड़ा सा हल्दी लेना है, पिसा हुआ चीनी ऐड करना है और सभी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स करके इसके, इसमें हम अप्लाई करेंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर, गुलाब जल, और अच्छे से मिक्स करके एक थीन सा पेस्ट बनाएंगे। ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं, ताकि आपके चेहरे पे अच्छे से स्टे करे। उस कंसिस्टेंसी में हमको ये फेस पैक बनाना है। तो फेस पैक को बनाने के बाद मैं अपने चेहरे पे यूज़ करने जा रही हूँ। ब्रश है तो ब्रश से लगाइए, अगर आपके पास ब्रश नहीं है फिंगर टिप से लगाइए, लेकिन ब्रश से लगाना सबसे बेहतर होता है क्योंकि इवनली आपके पूरे फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। और इसको 20 मिनट आपको रखना पड़ेगा अपने फेस पे। अप्लाई करने के बाद, सूखने के बाद देखिए मैंने अपने फेस को धोया है, मेरा फेस कितना निखरा हुआ है। आपका चेहरा इससे ज़्यादा निखर सकता है, आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखें।